हेलो एवरीवन, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और दबाइए इस घंटे को एंड नेवर।
हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। अब हम क्वेश्चन नंबर टू करेंगे exercise 2.2 का। आई होप कि आप सभी लोग मुझे फॉलो करते हुए चल रहे होंगे, ठीक है। बस मुझे फॉलो करते हुए चलिए, हम अपना जो कोर्स है वो बहुत जल्दी ख़त्म कर लेंगे, ठीक है। तो देखो, देखते हैं question number two. Find a quadratic polynomials each with the given number as the sum and product of its zero respectively. क्या बोला कि आपको क्वाड्रेटिक polynomials को भी फाइंड करना है, ठीक है, जहां पर आपको दिया हुआ है क्या, sum and product of zeros respectively. Sum और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस ये दिया हुआ है आपको, ये सम दे रखा है, जीरोस का सम दे रखा है और ये उसका प्रोडक्ट दे रखा है, ठीक है। ऐसा हमने एक क्वेश्चन किया था, याद करो, एग्जाम्पल फोर हमने किया है, ठीक है। और इससे हमें क्या निकालनी है, क्वाड्रेटिक polynomials को निकालना है। आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके बोर्ड के एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। देखते हैं किस तरीके से करेंगे। तो देखो, sum of zeros, sum of zeros क्या होता है, सम ऑफ जीरोस क्या होता है, अल्फा प्लस बीटा। और ये अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू क्या दे रखी है, वन अपॉन फोर। क्या दे रखी है, वन अपॉन फोर। और अल्फा प्लस बीटा किसके इक्वल होता है, माइनस के बी अपॉन ए के इक्वल होता है। तो माइनस का b upon a is equal to one upon four. इसका मतलब है कि जो बी है, बी की किसके, ये माइनस का बी किसके इक्वल है, वन के इक्वल है, और ए किसके इक्वल है, फोर के इक्वल। तो मैंने लिखा माइनस का b is equal to one, तो b is equal to क्या हो जाएगा, माइनस का वन। तो बी की वैल्यू निकल आई। एक किसके इक्वल हो जाएगा, फोर के, ये रहा। अब प्रोडक्ट ऑफ जीरोज निकालेंगे तो प्रोडक्ट ऑफ जीरोज आपको क्या दे रखा है, माइनस का वन। प्रोडक्ट ऑफ जीरोज क्या होता है, अल्फा बीटा, और अल्फा बीटा किसके इक्वल होता है, सी अपॉन ए के इक्वल होता है। अब देखो यहां पर इस चीज को थोड़ा समझेंगे। ये कितना दे रखा है, माइनस का वन, माइनस का वन दे रखा है, तो किस, अब ये दे रखा है यहाँ पर माइनस का वन, तो इसके नीचे डिनोमिनेटर में भी क्या होगा, वन। अब देखो इस चीज़ को ऐसे समझो यहाँ पर कि आपको c upon a is equal to दे रखा है माइनस का वन। इसका मतलब क्या, c upon a is equal to क्या होगा, माइनस का वन अपॉन वन होगा, ठीक है। अब ए की वैल्यू तो थी फोर, लेकिन यहाँ पर ए की वैल्यू है वन। भाई ये दो दो वैल्यू तो हो नहीं सकती, तो हम ए की वैल्यू क्या मानेंगे, फोर ही मानेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, फोर से मल्टीप्लाई करेंगे, तो ऊपर भी क्या करना पड़ेगा, फोर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, वही हमने किया। तो c upon is equal to क्या किया, माइनस का one upon one multiply four multiply four, तो क्या आ जाएगा सी अपॉन ए, यानी कि c is equal to minus का फोर और a is equal to four. तो ए की वैल्यू फोर तो मैं लिख ही चुका हूँ, तो सी की वैल्यू क्या हो जाएगी, माइनस का फोर। तो देखो हमारे को तीनों वैल्यू मिल गई, बी की वैल्यू, सी की वैल्यू, ए की वैल्यू।
और हमारा जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन होती है वो किस फॉर्म में होती है, a x square plus b x plus c. यहाँ पर ए की वैल्यू है फोर, तो four x square plus b की वैल्यू क्या दे रखी है, माइनस का वन, तो ब्रैकेट में लिखा माइनस का वन एक्स प्लस सी की वैल्यू क्या दे रखी है, माइनस का फोर दे रखी है, तो हमने लिखा माइनस का फोर। तो ये क्या हो जाएगा, फोर एक्स स्क्वायर प्लस और माइनस माइनस और वन का मल्टीप्लाई एक्स में होगा तो एक्स माइनस, अब देखो प्लस और माइनस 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 का फोर, तो ये हो गई आपकी क्वाड्रेटिक इक्वेशन। ठीक है, इसी तरीके से इन क्वेश्चंस को करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर टू का पहला पार्ट यहाँ पर होता है कंप्लीट। अब करते हैं सेकंड पार्ट। अब सेकंड पार्ट में क्या बोल रहा है, रूट टू और वन अपॉन थ्री। तो रूट टू का मतलब ये क्या है, सम ऑफ जीरोस। आपको क्वेश्चन में पहले ही बोल रखा है, तो पहली वैल्यू है वो सम ऑफ जीरोस है और दूसरी वैल्यूज है वो है प्रोडक्ट ऑफ जीरोस। ओके, अब देखो सम ऑफ जीरोस क्या होगा, माइनस का बी अपॉन ए, ठीक है, और माइनस का बी अपॉन ए क्या दे रखी है यहाँ पे वैल्यू, रूट टू, तो रूट टू जो है उसके नीचे क्या होगा, वन होगा। भाई देखो माइनस का b upon a is equal to root two है, तो इसका मतलब क्या हुआ, माइनस का बी अपॉन ए इज इक्वल क्या हो सकता है, रूट टू हो सकता है। ठीक है, यहाँ पे लिखो। अब देखो यहाँ डिनोमिनेटर में कुछ नहीं है, लेकिन प्रोडक्ट ऑफ जीरो के डिनोमिनेटर में कुछ दे रखा है। देखो c upon a, product of zeros क्या होता है, c upon a, c upon a is equal to क्या दे रखा है, वन अपॉन थ्री। ठीक है, तो भाई जब डिनोमिनेटर किसी के भी डिनोमिनेटर में कुछ दे रखा होता है तो ए की वहां से वैल्यू फाइंड कर लेते हैं। जैसे पिछले वाले क्वेश्चन में तो सम ऑफ जीरोस के ही डिनोमिनेटर में दे रखा था, तो वहां से हमने ए की वैल्यू फोर फाइंड करी, लेकिन यहाँ सम ऑफ जीरोस में कुछ नहीं दे रखा, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस में दे रखा है। तो यहाँ सी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन, और ए की वैल्यू क्या हो जाएगी, थ्री। तो c is equal to one, a is equal to कितना हो गया, थ्री, और ए की वैल्यू निकल आई। अब यहाँ देखो माइनस का बी अपॉन ए तो दे रखा रूट टू अपॉन वन, और ए की वैल्यू तो यहाँ पर क्या है, थ्री है, हमने यहाँ से निकाल लिया। तो ए के लिए यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो ऊपर भी क्या करना पड़ेगा आपको, थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ठीक है, तो ये तो क्या हो जाएगा, थ्री बन जाएगा, तो ए की यहाँ पर ए की वैल्यू थ्री आ जाएगी, तो ए की वैल्यू थ्री तो लिख ली। बी की वैल्यू क्या होगी, बी की वैल्यू क्या होगी, जब इन दोनों का मल्टीप्लाई होगा तो थ्री रूट टू और ये वाला माइनस जो है ये इसके आगे लग जाएगा, तो बी की वैल्यू क्या हो जाएगी, माइनस का थ्री रूट टू। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? अपनी क्वाड्रेटिक इक्वेशन किस फॉर्म में होती है, a x square plus b x plus c के फॉर्म में होती है। ठीक है, तो देखो ए की वैल्यू कितनी निकाली थी हमने, थ्री, तो हमने लिख दिया three x square plus b की वैल्यू क्या थी, माइनस का थ्री रूट टू, तो हमने लिखा ब्रैकेट में माइनस का थ्री रूट टू एक्स, और सी की वैल्यू क्या निकाली है हमने, वन, तो लिख लिया वन। तो थ्री एक्स स्क्वायर प्लस और minus minus three root two x plus one हो गई हमारी क्वाड्रेटिक इक्वेशन ये।
आया समझ में? इसी तरीके से क्वेश्चन करते हैं, ठीक है। थर्ड पार्ट क्या होता है, देखो ज़ीरो और रूट फाइव, यानी कि ज़ीरो का क्या मतलब हुआ, ज़ीरो क्या दे रखा है आपको, सम ऑफ ज़ीरो, यानी कि अल्फा प्लस बीटा दे रखा है, और ये क्या हो गया, अल्फा बीटा दे रखा है, ठीक है। तो देखो सम ऑफ जीरोस क्या दे रखा है, माइनस का b upon a is equal to zero और product of zero c upon a is equal to क्या दे रखा है, रूट फाइव। अब देखो इसके नीचे देखो, अगर इसके नीचे ए के नी-, ज़ीरो के नीचे कुछ नहीं है तो माइनस का b upon a is equal to zero upon one ले सकता हूँ, तो बी की वैल्यू तो क्या हो जाएगी, ज़ीरो, और बी जो ज़ीरो होता है वो ना तो वो पॉजिटिव होता है ना नेगेटिव होता है, ठीक है। अब जैसे आप, आप बोलते हैं कि sir b is equal to तो माइनस का ज़ीरो, माइनस का ज़ीरो नहीं होता, ज़ीरो की वैल्यू ज़ीरो ही होती है, वो न्यूट्रल होता है। और ए इज इक्वल टू क्या हो गया, वन। यहाँ पर देखो c upon a root five है, तो c upon a is equal to root five upon one लिख सकता हूँ, ए की वैल्यू वन है, ऑलरेडी लिख चुका हूँ। सी की वैल्यू क्या हो जाएगी, रूट फाइव। तो आप जब इसे लिखोगे a x square plus b x plus c, तो ए की वैल्यू वन थी, one x square plus b की वैल्यू क्या थी, ज़ीरो, तो ज़ीरो एक्स प्लस सी की वैल्यू क्या थी, रूट फाइव। ओके, तो अब देखो एक्स स्क्वायर इसका मल्टीप्लाई होगा तो ज़ीरो हो जाएगा, तो ये तो कुछ नहीं बचा, प्लस रूट फाइव, तो x square plus root five, ये आपकी क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई। क्वाड्रेटिक इक्वेशन मतलब क्वाड्रेटिक Polynomials जो है वो आपका बन गया, ठीक है। समझ में आ गया, बता चुका हूँ क्वाड्रेटिक Polynomials क्या होता है, जिसमें डिग्री क्या होती है, टू। यहाँ पर देखो डिग्री क्या है, टू है। ओके, समझ में आ गया, यहाँ तक की बात क्लियर हो गई। अब इसका फोर्थ पार्ट देखेंगे, वन और वन, ठीक है, यानी कि अल्फा बीटा भी क्या दे रखा है। अब देखो अल्फा बीटा की वैल्यू भी दे रखी है वन, अल्फा बीटा की वैल्यू भी दे रखी है वन। सम ऑफ जीरोस क्या होता है, माइनस का b upon a is equal to one, minus का b upon a is equal to one upon one लिख सकते हैं। तो ए की वैल्यू तो हो जाएगी यहाँ पर वन और बी की वैल्यू क्या हो जाएगी, माइनस का वन। इसी तरीके से c upon a is equal to क्या है, वन, तो c upon a is equal to क्या हो जाएगा, वन अपॉन वन लिख सकते हैं। तो यहाँ पर ए की वैल्यू वन है, ये तो ऑलरेडी लिख चुका हूँ, तो सी की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन। अब a x square plus b x plus c, तो ए की वैल्यू वन थी तो one x square plus b की वैल्यू माइनस का वन थी, माइनस का वन एक्स और सी की वैल्यू वन, तो one x square minus plus और माइनस माइनस का वन एक्स प्लस वन ये लिख सकता हूँ। अब वन एक्स स्क्वायर लिखने की जरूरत नहीं है, वन का मल्टीप्लाई एक्स में होता तो एक्स स्क्वायर लिख सकते हैं, इसे माइनस का एक्स प्लस वन, ये हो गई आपकी क्वाड्रेटिक इक्वेशन, ठीक है। समझ में आ गया होगा आपको, कहीं भी कोई दिक्कत नहीं आ रही होगी। इसी तरीके से इसका फिफ्थ पार्ट देखिए, तो माइनस का वन अपॉन फोर और वन अपॉन फोर, यानी कि अल्फा बीटा कितना हो गया आपका, सम ऑफ जीरो ये रहा और प्रोडक्ट ऑफ जीरो ये रहा। तो सम ऑफ जीरो माइनस का b upon a is equal to क्या दे रखा है, माइनस का वन अपॉन फोर, और product of zero c upon a is equal to one upon four दे रखा है। तो ए की वैल्यू तो फोर हो गई, और माइनस का बी इज इक्वल टू क्या दे रखा है, माइनस का वन, तो बी इज इक्वल टू क्या हो गया, वन।
ए की वैल्यू फोर है, यहाँ दे ही रखी है, सी की वैल्यू क्या हो गई वन, तो बस वही करेंगे। A x square plus b x plus c, a की वैल्यू क्या दे रखी है फोर, तो four x square plus b की वैल्यू क्या दे रखी है वन, वन एक्स, और सी की वैल्यू वन दे रखी है, तो four x square plus x plus one हो गया। ये भी सिंपल क्वेश्चन है। इसी तरीके से आप देखोगे तो इसका सिक्स पार्ट देखो, फोर और वन, तो देखो सम ऑफ जीरोस क्या दे रखा माइनस के b upon a is equal to four, तो माइनस का b upon a is equal to four upon one लिख सकता हूँ। प्रोडक्ट ऑफ जीरोस क्या दे रखा c upon a is equal to one, तो c upon a is equal to one upon one. अब यहाँ ए की वैल्यू वन और बी की वैल्यू क्या हो जाएगी माइनस का फोर, ये माइनस इधर आ जाएगा तो b is equal to minus का फोर। ए की वैल्यू वन है, ऑलरेडी लिख चुका हूँ, सी की वैल्यू क्या है वन, तो a x square plus b x plus c के फॉर्म में होता है, तो one x square plus b की वैल्यू माइनस सी माइनस का फोर एक्स प्लस वन, तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस का फोर एक्स प्लस वन, ये भी हो गया आंसर। ठीक है, तो इस तरीके से आपकी एक्सरसाइज 2.2 जो होती है वो होती है कंप्लीट। ठीक है, थैंक यू।